नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आप सभी का स्वागत है। नजर डालते हैं पंचांग पर।
सोमवार 22 अप्रैल 2024, शुभ विक्रम संवत 2081, संवत्सर का नाम कालयुक्त, शाके संवत 1946, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास सवाल 12, अयन उत्तरायण, ऋतु ग्रीष्म, मास चैत्र, पक्ष शुक्ल।
बताते हैं आपको आज कौन सी तिथि है और पंचांग के मुताबिक यह आपके लिए क्या फलदायी है।
शुभ तिथि चतुर्दशी रिक्ता संज्ञक तिथि अंतरात तीन छब्बीस तक, तदंतर पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। चतुर्दशी तिथि में सामान्य रूप से अग्निवेशादिक असद कार्य बंधन, शत्रुमर्दन व शस्त्रादि दूषित कार्य सिद्ध होते हैं। शुभ कार्य वर्जित है, पर पूर्णिमा तिथि में समस्त शुभ व मांगलिक कार्य करने चाहिए।
जानिए पंचांग के अनुसार आज कौन सा नक्षत्र है, नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, ये क्या फलदायी हो सकते हैं।
नक्षत्र हस्त क्षिप्र व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि आठ बजे तक, तदंतर चित्रा मृदु व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र है। हस्त नक्षत्र में यात्रा, विद्या, विवाह आदि मांगलिक कार्य, अलंकार, वस्त्र, दवा, गृहारंभ और प्रतिष्ठादिक कार्य शुभ व सिद्ध होते हैं।
पंचांग में आज के योग पर नजर डालें तो आज कौन-कौन से योग बन रहे हैं, इनमें विशिष्ट योग कौन सा है ये भी आपको बताते हैं।
योग हर्षण नामक नैसर्गिक शुभ योग अंतरात चार अट्ठाईस तक, तदंतर वज्र नामक नैसर्गिक अशुभ योग है। वज्र नामक योग की प्रथम तीन घटी शुभ कार्यों में त्याज्य हैं। विशिष्ट योग रवि योग नामक दोष समूह नाशक शक्तिशाली शुभ योग रात्रि आठ बजे तक है। करण गर नामकरण दोपहर बाद दो उन्नीस तक, तदंतर अंतरात तीन छब्बीस तक वणिज नामकरण है। इसके बाद भद्रा प्रारंभ हो जाएगी।
नजर आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों पर भी डाल लेते हैं।
व्रतोत्सव आज शिव दमनोत्सव चतुर्दशी, नृसिंह दोलोत्सव, विश्व पृथ्वी दिवस, गुरु हरकिशन पुण्य दिवस प्रा मत्स्य है।
और अब जानिए ज्योतिषियों के मुताबिक पंचांग में चंद्रमा की स्थिति क्या रहने वाली है। राहुकाल और दिशाशूल के बारे में भी जानिए।
चंद्रमा चंद्रमा कन्या राशि में संपूर्ण दिवारात्रि दिशाशूल सोमवार को पूर्व दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज दक्षिण दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यम मान से प्रातः साढ़े सात बजे से प्रातः नौ बजे तक राहुकाल बेला में शुभ कार्यारंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
तो आइए बढ़ते हैं एक और महत्वपूर्ण विषय की ओर और जान लेते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए के बारे में।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज विवाह का हस्त नक्षत्र में शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से प्रातः सात छत्तीस तक, अमृत प्रातः नौ तेरह से प्रातः दस उनचास तक शुभ तथा दोपहर बाद दो बजकर दो मिनट से सूर्यास्त तक क्रमशः चर लाभ व अमृत के श्रेष्ठ चौगड़िए हैं एवं दोपहर ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से दोपहर बारह बजकर इक्यावन मिनट तक अभिजित नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है जो आवश्यक शुभ कार्यारंभ के लिए अत्युत्तम है।
और अब आपको बताते हैं जिन बच्चों का जन्म आज हुआ है, ज्योतिषानुसार उन बच्चों की राशि क्या होगी और उनका स्वभाव कैसा रह सकता है।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम श, ण, ठ, पे, पो आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि कन्या है। कन्या राशि के स्वामी बुध हैं। इनका जन्म रजतपात से है। सामान्य रूप से ये जातक अच्छे भाग्यशाली, मान सम्मान पाने वाले, सुखी, परव्यसन प्रिय, विवाद प्रिय और कुछ क्रोधी व हिंसक प्रवृत्ति के भी हो सकते हैं। इनका भाग्योदय लगभग 30-32 वर्ष की आयु तक होता है। कन्या राशि वाले जातकों को आय के अनुपात में खर्चा अधिक होगा। घर में कोई सुख सुविधा की वस्तु आ सकती है। वैसे परिवार में सुख शांति का वातावरण रहेगा।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र और चौघड़िए आदि के बारे में जाना आपने। उल्लेखनीय है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।